हे गाइस, स्वागत है आपका हमारे चैनल Comfy Cars में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसी 10 कार्स के बारे में जो आपको 20 Lakh रुपीस में ऑन रोड इंडियन मार्केट में अवेलेबल हो जाती है। हालांकि इनमें से कुछ कार्स ऐसी है जिनके टॉप मॉडल आपको 20 Lakh रुपीस के ऊपर देखने को मिलते हैं, लेकिन उनमें आपको कुछ वेरिएंट्स अवेलेबल हो जाते हैं जो आपको अंडर 20 Lakh रुपीज़ में देखने को मिल जाते हैं और उनमें फीचर्स भी आपको अच्छे खासे अवेलेबल हो जाते हैं। तो मैं वीडियो में आगे बता दूंगा कि कौन सी कार 20 Lakh रुपए के ऊपर है और कौन सी कार नहीं है। तो आइए फटाफट से इन्फॉर्मेशन को स्टार्ट कर देते हैं। और उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो। यहाँ पर नंबर वन पर आती है एम जी हेक्टर। दोस्तों ये गाड़ी आपको पेट्रोल और डीजल दोनों में ही अवेलेबल हो जाती है। पेट्रोल में इसकी स्टार्टिंग प्राइस है 15.21 Lakh रुपीस और डीजल में इसकी स्टार्टिंग प्राइस है 17 Lakh रुपीस। और पेट्रोल में आप स्मार्ट डीसीटी की तरफ जा सकते हो, ये टॉप सेलिंग मॉडल है और ये आता है 19.36 Lakh रुपीस का। और डीजल में आप सुपर डीजल एमटी की तरफ जा सकते हो जिसका प्राइसिंग है 18.59 Lakh रुपीज़। यहाँ पर ओवरऑल लुक्स को देखा जाए तो ये गाड़ी देखने में काफ़ी बोल्ड लुकिंग लगती है। सामने आपको एलईडी डीआरएल्स और एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप देखने को मिलता है। पीछे आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा और रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी अवेलेबल हो जाते हैं। 17 इंचेस के एलॉय व्हील्स आपको इस कार में देखने को मिलते हैं। हालांकि अगर आप पूरा बेस मॉडल लोगे तो उसमें आपको रिम व्हील्स अवेलेबल होने वाला है। 190 mm का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा। 587 लीटर की इसमें आपको बूट स्पेस देखने को मिलेगी। ये गाड़ी आपको सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में दोनों में ही अवेलेबल होने वाली है। और इसकी जो टोटल लेंथ है वो है 4.6 मीटर की। हालांकि इसका जो व्हील बेस है वो हैरियर से थोड़ा छोटा है, लेकिन अगर देखा जाए इंटीरियर में स्पेस की तो आपको अच्छी खासी स्पेस अवेलेबल हो जाती है। आपको बैठने में कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। अच्छा कंफर्ट ये आपको ऑफर करती है। दोस्तों 10 इंच का इसमें आपको टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलता है जो कि काफ़ी बड़ा है, टेस्ला का छोटा भाई बोल सकते हो। लेकिन इसमें आपको एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले की कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है। स्टीयरिंग व्हील माउंटेड कंट्रोल्स भी आपको इस कार में अवेलेबल हो जाएंगे। ट्रैक्शन कंट्रोल, क्रूज कंट्रोल जैसे फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे और सेफ्टी फीचर भी आपको बढ़िया देखने को मिल जाएंगे। तो ये तो थी दोस्तों एम जी हेक्टर। नंबर टू पर आती है hyundai alcazar। दोस्तों ये गाड़ी अभी अभी लॉन्च हुई है और ज़्यादातर लोग इसके बेस मॉडल प्रेस्टीज की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि ये मॉडल आपको सेवन सीटर और सिक्स सीटर दोनों में ही अवेलेबल हो जाता है और ये दोनों ही आपको पेट्रोल और डीजल में भी देखने को मिल जाती है। यहाँ पर दोस्तों पेट्रोल में सेवन सीटर की प्राइसिंग है 18.82 Lakh रुपीज़ और सिक्स सीटर की प्राइसिंग है 18.99 Lakh रुपीज़। डीजल में सेवन सीटर की प्राइसिंग है 19.04 Lakh रुपीज़ और डीजल में सिक्स सीटर की प्राइसिंग है 19.21 Lakh रुपीज़। यहाँ पर आपको पेट्रोल और डीजल में मात्र पंद्रह से बीस हज़ार का फ़र्क देखने को मिलने वाला है, क्योंकि दोस्तों पेट्रोल आपको 2.0 लीटर का देखने को मिलता है और डीजल आपको 1.5 लीटर का देखने को मिलता है। तो ज़्यादा टैक्सेस ना पे करने पड़े इसलिए कंपनी ने इसमें आपको छोटा इंजन दिया है। अधिकतर कारों में आपको पेट्रोल और डीजल में 80 से लेकर 1 Lakh रुपए का फ़र्क देखने को मिलता था, लेकिन इसमें आपको 15 से बीस हज़ार का ही फ़र्क देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर दोस्तों इसको आप बेस मॉडल नहीं कह सकते क्योंकि इसके बेस मॉडल में आपको इतने सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं जो आपको टॉप और मिड से थोड़े से ही कम देखने को मिलते हैं। इसमें आपको ऑटो हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, LED fog lamps, tyre pressuring monitoring system, driver rear view monitoring system, rear parking sensors, rear parking camera, LED headlamps, position lamps, LED turn indicator, ORVM, LED tail light, twin tip exhaust, diamond cut alloy wheels. मतलब आपको इतने सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे इसके बेस मॉडल में जो कि आपको और दूसरी कंपनीज के बेस मॉडल में देखने को नहीं मिलते। और इसके बेस मॉडल में आपको पैनोरामिक सनरूफ भी देखने को मिल जाता है जो कि आपको टाटा की सफारी में भी देखने को नहीं मिलता है। और इसमें आपको एलॉय व्हील्स भी अवेलेबल हो जाते हैं। यहाँ पर बात करें इंटीरियर की तो इंटीरियर में आपको अच्छा खासा कंफर्ट देखने को मिल जाता है। और अगर आप सिक्स सीटर वाला वेरिएंट लेते हो तो उसमें आपको सेकंड रो में आपको वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ओवरऑल इसमें आपको अच्छा खासा इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाता है जिसमें आपको एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो की कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है। और इसमें आपको सेवन इंच का फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल भी देखने को मिल जाता है जिसमें आप तरह तरह के मोड्स चेंज करके भी कार को राइड कर सकते हो। तो ये तो थी hyundai alcazar। नंबर थ्री पर आती है Skoda kushaq. दोस्तों ये गाड़ी भी अभी अभी इंडियन मार्केट में लॉन्च हुई है। ये एक एसयूवी के अंदर आती है और अगर देखा जाए तो इंडिया में भी अराउंड 3000 प्लस बुकिंग्स इस कार की चल रही है, जिसका मतलब ये है कि ज़्यादातर लोग इस कार की तरफ भी जा रहे हैं। दोस्तों इसमें आपको तीन मॉडल देखने को मिलते हैं, base model active, mid model ambition और टॉप मॉडल आपको स्टाइल में देखने को मिलता है। इस कार की स्टार्टिंग प्राइस है 12.08 Lakh रुपीस से 20.28 Lakh रुपीस तक, ये ऑन रोड प्राइस है। बाकी दोस्तों आप इसके टॉप मॉडल की तरफ जा सकते हो जिसमें आपको ज़्यादातर फीचर्स भी अच्छे खासे देखने को मिल जाते हैं। टॉप मॉडल में आपको 1.0 लीटर का टीएसआई स्टाइल देखने को मिलता है जिसकी ऑन रोड प्राइस आपको पड़ती है 16.77 Lakh रुपीज़। 1.0 लीटर का आपको ऑटोमेटिक भी अवेलेबल हो जाएगा स्टाइल में जिसकी प्राइसिंग पड़ती है 18.15 Lakh रुपीज़। और अगर आपको थोड़ी ज़्यादा पावर चाहिए तो फिर आप 1.5 लीटर में टीएसआई स्टाइल की तरफ जा सकते हो जिसकी प्राइसिंग आपको पड़ती है 18.67 Lakh रुपीज़। बाकी एक चीज़ आप ध्यान रखें, एक्टिव और एम्बिशन में आपको 1.5 लीटर का इंजन ऑप्शन अवेलेबल नहीं होने वाला, ये सिर्फ आपको टॉप मॉडल स्टाइल में ही देखने को मिलने वाला है। बाकी दोस्तों Skoda kushaq में आपको डीजल इंजन का ऑप्शन देखने को नहीं मिलने वाला, ये सिर्फ आपको पेट्रोल में ही अवेलेबल होती है। बाकी दोस्तों अगर देखा जाए तो सेफ्टी आपको इस कार में बहुत ही ज़बरदस्त देखने को मिल जाएगी। हालांकि इस कार का अभी तक कोई क्रैश टेस्ट नहीं हुआ है, लेकिन यहाँ पर स्कोडा ने बोला है कि आप जब बोलो हम उसका क्रैश टेस्ट सामने ले आएंगे। इसका मतलब ये है कि स्कोडा को पूरा कॉन्फिडेंस है कि ये कार बहुत ही बढ़िया सेफ्टी रेटिंग गेन कर लेगी। यहाँ पर दोस्तों बात करें इंटीरियर से तो इंटीरियर आपको बहुत ज़बरदस्त देखने को मिलता है, जो फिट एंड फिनिशिंग वो बहुत ही ज़बरदस्त है इस कार की, और आपको स्पेस भी अच्छा खासा इस कार में अवेलेबल हो जाता है। 16 और 17 इंचेस के एलॉय व्हील्स आपको इस कार में देखने को मिलते हैं और बढ़िया बूट स्पेस आपको इस कार से अवेलेबल हो जाता है। और आपको बढ़िया इसमें एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो की कनेक्टिविटी भी देखने को मिल जाती है। तो ये तो थी Skoda kushaq. नंबर फोर पर आती है हुंडई वरना। दोस्तों, ये कार आपको डीजल और पेट्रोल दोनों में ही अवेलेबल हो जाती है। डीजल में इसकी स्टार्टिंग प्राइस है 12.83 Lakh रुपीस और टॉप मॉडल आपको 18.03 Lakh रुपीस का देखने को मिलता है। बात करें डीजल के टॉप सेलिंग मॉडल की तो वो है एस एक्स ऑप्शनल डीजल, जो कि आपको 16.69 Lakh रुपीस का अवेलेबल हो जाता है। पेट्रोल में इसकी स्टार्टिंग प्राइस है 10.49 Lakh रुपीज़ और आपको टॉप मॉडल 16.45 Lakh रुपीज़ में देखने को मिल जाता है। हालांकि जो पेट्रोल में टॉप सेलिंग मॉडल है वो है एस एक्स ऑप्शनल, जो आपको 14.96 Lakh रुपीस का देखने को मिलता है। बाकी दोस्तों, मैं तो यही कहूँगा कि आपको वरना के टॉप मॉडल की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि जो Hyundai टॉप मॉडल में फीचर्स ऑफर करती है ना वो और दूसरे ब्रांड्स नहीं कर पाती। और आप बैठोगे ना इस कार के टॉप मॉडल में तो आप अलग ही पहचान जाओगे कि हाँ भाई हमने सोलह लाख रुपये दिए हैं और हम किसी टॉप मॉडल वाली कार में बैठे हैं, एकदम फील आएगी आपको। बाकी लुक्स देखा जाए तो बहुत ही बढ़िया लुक्स है, अच्छी देखने में भी लंबी लगती है और पीछे से जो कूपे शेप आता है ना वो बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। इंटीरियर में आपको बढ़िया स्पेस देखने को मिल जाएगी और सेडान कार है तो आपको बूट स्पेस भी तगड़ी देखने को मिल जाएगी। हालांकि अगर आप इस कार के टॉप मॉडल की तरफ जाते हो तो आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल भी अवेलेबल हो जाएगा, जो कि देखने में बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। इंफोटेनमेंट सिस्टम जिसमें आपको Apple CarPlay, Android Auto connectivity देखने को मिल जाएगी। सामने आपको टू एयरबैग्स अवेलेबल हो जाएंगे, A B S, E B D, electronic stability, ये सारे ही फीचर्स आपको इस कार में देखने को मिल जाते हैं। तो ये तो थी Hyundai वरना। नंबर फाइव पर आती है महिंद्रा थार। दोस्तों ये ना महिंद्रा की तरफ से एकदम गेम चेंजर कार है। मतलब एसयूवी के मार्केट में इस कार ने ना और दूसरे कार ब्रांड से एकदम बजा के रख दिए। मतलब अभी करंट में इस कार के अराउंड फिफ्टी थाउजेंड प्लस बुकिंग्स चल रही है और दिन ब दिन इसकी बुकिंग्स भी इंक्रीज होती जा रही है। बाकी जब ये कार लॉन्च हुई थी इसका जो एक्स शोरूम प्राइस था वो था अराउंड nine point nine nine lakh rupees, लेकिन जैसे जैसे इसकी डिमांड बढ़ती गई तो इसका प्राइस भी बढ़ता गया। दोस्तों ये कार आपको डीजल और पेट्रोल दोनों में ही अवेलेबल होती है। डीजल में आपको 2.2 लीटर का डीजल मिलता है जिसकी प्राइसिंग शुरू होती है 15.44 Lakh रुपीस से और टॉप मॉडल आपको 17.89 Lakh रुपीस का देखने को मिलता है। बात करें डीजल के टॉप सेलिंग मॉडल की तो आप इसके L X four seater hard top diesel की तरफ जा सकते हो जिसकी प्राइसिंग आपको 16.26 Lakh रुपीस पड़ती है। पेट्रोल में इसकी शुरुआती कीमत है 14.95 Lakh रुपीस और टॉप मॉडल आपको 17.36 Lakh रुपीस का देखने को मिलता है। और पेट्रोल में इसका टॉप सेलिंग मॉडल है L X four seater hard top जिसकी प्राइसिंग आपको पड़ती है 15.64 Lakh रुपीस। बाकी दोस्तों इसका जो वेटिंग पीरियड इस कार का बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर आप पेट्रोल की तरफ जाते हो तो आपके स्टेट में अराउंड आपको तीन से चार महीने में ये कार अवेलेबल हो जाएगी। लेकिन अगर आप डीजल की तरफ जाओगे तो उसमें आपको एट से नाइन मंथ का वेटिंग पीरियड लग जाएगा। और मैं मध्य प्रदेश में रहता हूँ तो मेरे में तो एक साल का वेटिंग पीरियड आता है। बाकी दोस्तों लोग इस कार की कंप्लेन करते हैं कि इसमें आपको कंफर्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं मिलता, तो मैं आपको बता दूं कंफर्ट इसमें बहुत ही ज़बरदस्त मिलता है। जो सेकंड रो है उसमें आपको कंफर्ट बहुत ही ज़बरदस्त देखने को मिल जाता है। लेकिन अगर आप थोड़े मोटे हो तो आपको जो अंडर था सपोर्टर है वो थोड़ा कम देखने को मिलेगा, लेकिन आपको स्पेस अच्छी खासी ऑफर हो जाती है। मैनुअली एडजस्टेबल सीट आपको देखने को मिल जाती है। इंफोटेनमेंट सिस्टम भी आपको अवेलेबल हो जाता है। हालांकि अगर आप इसका बेस मॉडल लेते हो तो उसमें आपको 16 इंचेस के व्हील्स देखने को मिलेंगे जो कि रिम में अवेलेबल होंगे। लेकिन अगर आप इसका टॉप मॉडल की तरफ जाते हो तो उसमें आपको 18 इंचेस के एलॉय व्हील्स देखने को मिल जाएंगे। हालांकि इस कार में बूट स्पेस बिल्कुल भी नहीं मिलता, एकदम ना के बराबर मैं कहूँगा। मतलब आप उसमें अपना वूफर ही रख सकते हो अलग से अगर आप इंस्टॉल कराते हो, लेकिन आप और दूसरा सामान तो नहीं रख सकते। तो ये चीज़ की थोड़ी इस कार में कमी है। लेकिन अगर देखा जाए पावर वाइज, लुक्स वाइज, तो ये कार बहुत ही ज़बरदस्त है। बाकी अगर देखोगे तो ये कार हेड टर्नर गाड़ी, मतलब अगर आप इसको लेकर निकल जाओगे ना तो कोई ना कोई पलट के देखेगा ही, मतलब सभी पलट के देखेंगे यार, इतना ज़बरदस्त लुक्स जो महिंद्रा ने इस कार को दिया है। तो ये तो थी महिंद्रा थार। नंबर सिक्स पर आती है किया सेल्टॉस। हालांकि दोस्तों इस कार की बिल्ड क्वालिटी में बिल्कुल भी बेइज्जती हो रखी है, मतलब ये कार बीच से टूट जाती है, लेकिन अगर देखा जाए तो फिर भी लोग इसके फीचर्स और लुक्स की तरफ जाते हैं। लेकिन दोस्तों मैं कहूँ तो आपकी सेफ्टी आपके लिए फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए, तो आपको महिंद्रा या फिर टाटा की कार की तरफ जाना चाहिए। मैं यहाँ पर कोई भी स्पॉन्सरशिप नहीं कर रहा हूँ इन दोनों ब्रांड्स की, लेकिन दोस्तों ये जो ब्रांड है आपको सेफ्टी बहुत ही तगड़ी देते हैं। मतलब महिंद्रा थार में भी आपको फोर स्टार की सेफ्टी रेटिंग देखने को मिल जाती है जो कि बहुत ज़बरदस्त है। लेकिन किया सेल्टोस जैसी कार जो आपको टू या थ्री स्टार की सेफ्टी रेटिंग देती है, तो ऐसी कार की तरफ जाना आपको बिल्कुल भी नहीं पुराना चाहिए। बाकी दोस्तों ये कार आपको डीजल और पेट्रोल दोनों में ही अवेलेबल हो जाती है। डीजल में इसकी स्टार्टिंग प्राइस है twelve point two nine lakh rupees और टॉप मॉडल आपको twenty point six nine lakh rupees का देखने को मिलता है। डीजल में इसका टॉप सेलिंग मॉडल है H T X plus D जो कि आपको eighteen point five two lakh rupees में ऑन रोड अवेलेबल हो जाता है। बाकी ये कार पेट्रोल में भी स्टार्टिंग प्राइस हो जाती है इसकी eleven point two one lakh rupees और टॉप मॉडल आपको ट्वेंटी Lakh रुपीज़ का देखने को मिलता है। बाकी दोस्तों पेट्रोल में लोग किया सेल्टॉस का बेस का एक ऊपर मॉडल लेते हैं जो कि एच टी के जी है, इसका प्राइसिंग आपको पड़ेगा twelve point four nine lakh rupees. लेकिन मैं कहूँ तो अगर आपके पास बीस लाख रुपए हैं और आपको टॉप मॉडल की तरफ जाना है तो आप पेट्रोल में इसके G T X plus D C T की तरफ जा सकते हैं। इसमें भी आपको बहुत बढ़िया फीचर्स ऑफर हो जाते हैं। सेवनटीन इंचेस के एलॉय व्हील्स आपको इस कार में देखने को मिलते हैं। और अगर ओवरऑल लुक्स को देखा जाए तो लुक्स में ये कार बहुत ही ज़बरदस्त है, मतलब ये Skoda kushaq को भी टक्कर दे देती है और ये Hyundai Creta को भी टक्कर दे देती है। लेकिन बस एक चीज़ में ये कार मार खा जाती है कि इसमें आपको बिल्ड क्वालिटी ज़बरदस्त नहीं मिलती। बाकी इसमें आपको फीचर्स और लुक्स बहुत ही तगड़ा देखने को मिल जाता है और इसमें आपको पैनोरामिक सनरूफ भी देखने को मिल जाता है। तो ये तो थी दोस्तों किया सेल्टॉस। नंबर सेवन पर आती है Hyundai Creta। दोस्तों अगर आप किसी इंसान से पूछोगे ना भाई कोई मिड साइज एसयूवी का नाम बता, तो उसके मुंह से सबसे पहले क्रेटा ही नाम निकलेगा, क्योंकि Hyundai ना आपको सेगमेंट के हिसाब से बहुत ही बढ़िया फीचर्स और लुक्स ऑफर करती है। और क्रेटा का नाम तो वैसे भी इंडियन मार्केट में काफ़ी ज़्यादा फेमस है। इन टर्म्स ऑफ सेफ्टी भी आपको बहुत ही बढ़िया देती है और इसमें आपको फीचर्स और परफॉर्मेंस भी काफ़ी तगड़े देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर दोस्तों ये कार आपको डीजल और पेट्रोल दोनों में ही अवेलेबल हो जाती है। डीजल में इसकी स्टार्टिंग प्राइस है twelve point three six lakh rupees और टॉप मॉडल आपको twenty point seventy lakh rupees का अवेलेबल होता है। और पेट्रोल में इसकी स्टार्टिंग प्राइस है eleven point two seven lakh rupees और टॉप मॉडल आपको twenty point forty lakh rupees का देखने को मिल जाता है। यहाँ पर बात करें डीजल के बेस्ट सेलिंग मॉडल की, जो कि है एस एक्स ऑप्शनल डीजल। इसका आपको ऑन रोड प्राइसिंग पड़ता है 19.05 Lakh रुपीज़ और अगर आपको ऑटोमेटिक चाहिए तो वो आपको 19.26 Lakh रुपीज़ का पड़ जाता है। यहाँ पर पेट्रोल में बेस्ट सेलिंग मॉडल है S X turbo dual tone, तो इसकी तरफ आप जा सकते हो। इसका ऑन रोड प्राइस है 19.21 Lakh रुपीज़। यहाँ पर अगर इसके ओवरऑल लुक्स को देखा जाए तो बढ़िया लगती है देखने में। hyundai alcazar इसे थोड़ी बहुत इंस्पायर्ड है। सामने आपको वही हेडलाइट सेटअप देखने को मिल जाता है, एलईडी हेडलाइट्स मिलती है, एलईडी डीआरएल्स आपको अवेलेबल हो जाते हैं। पीछे आपको reverse parking camera, reverse parking sensor देखने को मिल जाते हैं। इंटीरियर देखा जाए तो ओवरऑल इंटीरियर भी काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी बढ़िया स्पेक्स आपको देखने को मिल जाते हैं। एंड्रॉइड ऑटो, नेविगेशन और एप्पल कारप्ले की कनेक्टिविटी आपको इसमें देखने को मिल जाती है। ओवरऑल अगर स्पेस देखा जाए तो अच्छा खासा आपको कंफर्ट इस कार में देखने को मिल जाता है और कंफर्ट तो आपको hyundai car काफ़ी अच्छा ऑफर कर देती है। यहाँ पर दोस्तों बात करें इस कार के बूट स्पेस की तो बूट स्पेस भी आपको अराउंड काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाता है, आप अपना सामान आराम से रख सकते हो। तो ये तो थी hyundai Creta। नंबर एट पर आती है टाटा नेक्सॉन ईवी। अब यहाँ पर आप बोल रहे हो कि भाई इलेक्ट्रिक car है, ये पैसा वसूल कैसे हुई? तो दोस्तों इलेक्ट्रिक है तभी तो पैसा वसूल हो गई, लेकिन हाँ इसकी जो स्टार्टिंग प्राइस है इलेक्ट्रिक में वो है 15.24 Lakh रुपीज़ और टॉप मॉडल आपको 17.68 Lakh रुपीज़ का देखने को मिलता है। और इसका जो टॉप सेलिंग मॉडल है वो है एक्स जेड प्लस लक्स, जो कि आपको 18.02 Lakh रुपीज़ का पड़ जाता है। बाकी दोस्तों इस गाड़ी में एक समस्या ये है कि अगर आप सिटी राइडिंग के ले रहे हो तो काफ़ी बढ़िया, कोई कंपनी क्लेम करती है 300 किलोमीटर, लेकिन यूज़र रिव्यू से पता चला है कि ये कार 250 किलोमीटर एक चार्ज पर आराम से चल जाती है। तो अगर आप सिटी में राइड कर रहे हो तो फिर ठीक है, लेकिन अगर आपको कहीं लंबा जाना है तो फिर आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम दे सकती है, क्योंकि जगह जगह चार्जिंग स्टेशन नहीं बने हैं, इसलिए ये आपको थोड़ी बहुत दिक्कत दे सकती है। लेकिन अगर आपको सिटी में ही राइड करना है तो फिर आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त पैसा वसूल कार ये होने वाली है। अधिकतर लोगों के लाखों रुपये बच जा रहे हैं इलेक्ट्रिक कार के कारण। तो आप टाटा नेक्सॉन ईवी की तरफ जा सकते हो। इसमें भी आपको जो नेक्सॉन आती है उसी से रिलेटेड सारे स्पेक्स देखने को मिल जाते हैं। अंदर आपको बढ़िया कंफर्ट भी देखने को मिल जाता है, आपको कोई दिक्कत नहीं होती। ओवरऑल स्पेक्स आपको सेम पेट्रोल वाले वेरिएंट जैसे देखने को मिलते हैं, बस फर्क ये है कि इसमें आपको इलेक्ट्रिक इंजन अवेलेबल हो जाता है। तो ये तो थी टाटा नेक्सॉन ईवी। नंबर नाइन पर आती है होंडा सिटी। दोस्तों अगर लेंथ वाइज देखा जाए तो ये कार hyundai वरना और मारुति सुजुकी सियाज से भी लंबी है। तो अगर आपको एकदम प्रॉपर सेडान का मजा लेना है तो आप होंडा सिटी से ले सकते हो। यहाँ पर दोस्तों बात करें इसकी प्राइसिंग की तो डीजल में इसकी शुरुआती कीमत है 14.69 Lakh रुपीस और टॉप मॉडल आपको 17.39 Lakh रुपीस का मिल जाता है। बाकी दोस्तों पेट्रोल में इसकी शुरुआती कीमत है 12.63 Lakh रुपीस और टॉप मॉडल आपको 16.89 Lakh रुपीस का देखने को मिल जाता है। दोस्तों डीजल में आप इसके Z X M T diesel की तरफ जा सकते हो, जो कि आपको 17.39 Lakh रुपीस का अवेलेबल होता है। ये टॉप मॉडल है, इसमें आपको सारे फीचर्स अवेलेबल हो जाएंगे। और पेट्रोल में आप वी एक्स सी वी टी की तरफ जा सकते हो, जो आपको 16.86 Lakh रुपीस का अवेलेबल हो जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपको पेट्रोल इंजन 1.5 लीटर का देखने को मिलता है और डीजल इंजन भी आपको 1.5 लीटर का अवेलेबल हो जाता है। सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और सिक्स स्पीड आपको सी वी टी ट्रांसमिशन इस कार में देखने को मिल जाता है। और एक आपको इसमें seven step C V T transmission भी अवेलेबल हो जाता है। यहाँ पर बात करें इस कार के सेफ्टी की तो इसमें आपको सिक्स एयरबैग्स अवेलेबल होते हैं, tyre pressuring monitoring system, A B S, E B D और सामने आपको टायर में दो डिस्क ब्रेक अवेलेबल होंगे और पीछे आपको ड्रम ब्रेक अवेलेबल होने वाले हैं। फीचर्स की बात करें तो पीछे आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा और रिवर्स पार्किंग सेंसर्स अवेलेबल हो जाते हैं। सामने आपको ऑल एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप देखने को मिलता है, जो देखने में काफ़ी कूल लगता है। इंटीरियर से बात करें तो इंटीरियर भी आपको इस कार में फर्स्ट क्लास देखने को मिल जाता है। सेवन इंच का all digital instrument TFT console आपको इसमें देखने को मिलता है, जिसमें आपको ढेर सारे फीचर्स अवेलेबल हो जाते हैं। एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले और नेविगेशन की कनेक्टिविटी आपको इस कार में देखने को मिल जाती है। ओवरऑल अगर स्पेस देखा जाए तो ये कार अच्छी लंबी है, तो आपको बूट स्पेस भी तगड़ी अवेलेबल हो जाती है और आपको ओवरऑल जो बैठने की स्पेस है वो भी अच्छी खासी इस कार में अवेलेबल हो जाती है। बाकी मैं तो रिकमेंड कहूँगा कि आपको सेडान कार चाहिए तो फिर आपको होंडा सिटी की तरफ जाना चाहिए। तो ये तो थी होंडा सिटी। और टेन पर आती है Hyundai i20। अब दोस्तों ये कार उन लोगों के लिए जिनका बजट कम है और जिनको एक अच्छी हैचबैक कार चाहिए। हालांकि अगर देखा जाए तो मुझे पुरानी आई ट्वेंटी का लुक ज़्यादा पसंद था अभी नई वाली से, क्योंकि ये जो नई वाली ने उसको थोड़ा फ्यूचरिस्टिक टाइप डिज़ाइन दे दिया, मतलब थोड़ा कार्टूनिस्ट टाइप डिज़ाइन दे दिया है, जो कि मुझे उतना पसंद नहीं आता। मुझे तो पुराना लुक से काफ़ी अच्छा लगता था, ओल्ड स्कूल लुक इस कार का सबसे बढ़िया लगता था। यहाँ पर देखा जाए तो दोस्तों ये कार आपको डीजल और पेट्रोल दोनों में ही अवेलेबल हो जाती है और ये कार आपको पंद्रह लाख रुपए से भी कम देखने में टॉप मॉडल में अवेलेबल हो जाती है। डीजल में इसकी स्टार्टिंग प्राइस है nine point five five lakh rupees और टॉप मॉडल आपको twelve point seven eight lakh rupees का देखने को मिल जाता है। पेट्रोल में इसकी स्टार्टिंग प्राइस है seven point eight seven lakh rupees और टॉप मॉडल आपको thirteen point eighteen lakh rupees में देखने को मिल जाता है। दोस्तों डीजल में इसका जो टॉप सेलिंग मॉडल है वो है आस्टा ऑप्शनल, इसको आपको प्राइसिंग पड़ता है twelve point sixty lakh rupees और पेट्रोल में इसका टॉप सेलिंग मॉडल है आस्टा, जो कि आपको ten point zero five lakh rupees का पड़ जाता है। हालांकि मैं कहूँ तो आपको Hyundai के टॉप मॉडल की तरफ जाना चाहिए पेट्रोल और डीजल दोनों में, क्योंकि Hyundai गाड़ी आपको फीचर्स टॉप मॉडल में ही काफ़ी तगड़े ऑफर करती है। यहाँ पर दोस्तों इस कार में आपको 1.0 लीटर का और 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन देखने को मिलता है, लेकिन डीजल इसमें आपको सिर्फ 1.5 लीटर का अवेलेबल होता है। बाकी अगर इसके ओवरऑल लुक्स को देखा जाए तो अगर आपको सेगमेंट के हिसाब से बढ़िया लुक्स चाहिए तो आप Hyundai i20 तरफ जा सकते हो, क्योंकि एकदम यूनिक और प्रीमियम लुक इस कार को दिया गया है। बाकी दोस्तों इसमें आपको 16 इंचेस के एलॉय व्हील्स अवेलेबल हो जाते हैं। अंदर इंटीरियर से बात करें तो आपको हैचबैक कार में उतना स्पेस ऑफर नहीं होता, आपको क्वाइट अमेजिंग स्पेस देखने को मिल जाती है। हालांकि ऐसा नहीं कि अगर आप मोटे भी हो या थोड़ा हेल्दी भी हो तो भी आप आराम से पीछे बैठ जाओगे, ऐसी कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है। यहाँ पर दोस्तों बूट स्पेस में भी आपको अच्छी खासी स्पेस देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों ये तो थी Hyundai i20। बाकी यहाँ पर कुछ लोग सोच रहे होंगे भाई आपने टाटा हैरियर को क्यों नहीं दिखाया या फिर सफारी को क्यों नहीं दिखाया। तो दोस्तों हैरियर के जो मॉडल थे जो 20 Lakh रुपीज़ के अंदर आते थे उनमें आपको उतने सारे फीचर्स ऑफर नहीं होते थे जो आपको 20 Lakh रुपीज़ के ऊपर वाली कार में ऑफर होते थे, इसलिए मैंने टाटा हैरियर को इस लिस्ट में शामिल नहीं किया है। बाकी अगर आपका बजट 20 लाख रुपए के ऊपर है तो मैं ज़रूर रिकमेंड करूँगा कि आपको टाटा हैरियर की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि उसमें आपको काफ़ी बोल्ड लुक देखने को मिल जाता है और काफ़ी बढ़िया आपको इंटीरियर और कंफर्ट और आपको ड्राइविंग कैपेबिलिटीज भी बहुत तगड़ी उस कार में देखने को मिल जाती है। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.